तो भाई लोग, ऑस्ट्रेलिया वर्सेस वेस्ट इंडीज के बीच में जो पहला ओ डी आई मुकाबला खेला जाएगा सेकेंड फरवरी से, ये खेला जाएगा M C G Melbourne cricket ground Melbourne के मैदान पे। तो भैया यहाँ के मैदान पे दोनों टीमों की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन क्या होगी, मतलब कौन से प्लेयर के साथ जाना चाहेंगे और उन प्लेयर में से कौन से प्लेयर्स हैं जो एम सी जी के मैदान पे बढ़िया परफॉर्मेंस कर सकते हैं। मतलब जो बाईस खिलाड़ी होंगे उन बाईस खिलाड़ियों में से कौन से ग्यारह खिलाड़ियों को हमें अपनी टीम में जगह देनी चाहिए, कहां पे फंटेसी क्रिकेट की टीम में, और किसको करना चाहिए कैप्टन, किसको करना चाहिए वाइस कैप्टन। देखो भाई साहब, आ, मैं बोलूंगा कि अगर आपने पूरी वीडियो देख ली, जैसा आपने थंबनेल में पढ़ा कि हम में से कोई एक ही ग्रैंड लीग जीतेगा, बाहर से कोई नहीं जीतेगा। क्यों जीतेगा? क्योंकि मैं बताऊंगा ना कौन देगा ज्यादा पॉइंट्स, कौन देगा कम पॉइंट्स। जो चीजें बताऊंगा नब्बे से पचानवे परसेंट चीजें वैसे ही चलने वाली है। आपको यकीन नहीं है तो काम करो, पूरी वीडियो देखो, वीडियो देखने के बाद जैसा मैं बोलता हूं वैसा करो। जब मैच हो जाएगा ना, जब रिजल्ट आएगा, आप बोलोगे यार भाई ने तो सही बोला था। बस वीडियो के आखिरी में मैं आपको एक टिप्स दूंगा, उस टिप्स को फॉलो जरूर करना। अगर आपने उस टिप्स को फॉलो कर लिया तो कोई माई का लाल हमको और आपको ग्रैंड लीग जीतने से रोक नहीं सकता। बस जैसा कहता हूं वैसा करना। तो चलो फिर जल्दी से करते हैं वीडियो को स्टार्ट। सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे दोनों टीमों की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन क्या होगी आज के इस मैच में। ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो ट्रेविस हेड के साथ मैथ्यू शॉर्ट ओपन करते नजर आएंगे। तीसरे नंबर पे कप्तान स्टीवन स्मिथ, चौथे नंबर की बात करें तो मार्नस लबुशेन, पांचवें नंबर पे जोश इंग्लिस, छठवें नंबर पे जैक फ्रेजर मैकगर्क डेब्यू करते नजर आ सकते हैं। सातवें नंबर पे आपको यहाँ पे एरोन हार्डी खेलते नजर आ सकते हैं। आठवें नंबर पे सीन एबॉट, नौवें नंबर की बात करें एडम जंपा, दसवें नंबर पे जेवियर बार्टलेट और ग्यारहवें नंबर पर लेंस मॉरिस। तो ये हो सकती है ऑस्ट्रेलिया की इस मैच की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन। वहीं दोस्तों वेस्ट इंडीज की बात करें तो एलिक अथानाजे के साथ केसी कर्टी ओपन करते नजर आ सकते हैं। तीसरे नंबर पे कप्तान से होप, चौथे नंबर की बात करें तो यहाँ पे क्यूएन हॉक खेलते नजर आ सकते हैं। पांचवें नंबर पे कॉन ऑटली, छठवें नंबर की बात करें तो रोस्टन चेस, सातवें नंबर की बात करें तो जस्टिन ग्रीव्स, आठवें नंबर पे आपको यहाँ पे मैथ्यू फोर्ड खेलते नजर आ सकते हैं। नौवें नंबर की बात करें तो रोमारियो शेफर्ड, दसवें नंबर पे अल्जारी जोसेफ और ग्यारहवें नंबर की बात करें तो गुडा के स्मूटी। ये हो सकती है वेस्ट इंडीज की इस मैच की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन। लेकिन आपको पता है ना, पहला पहला मैच है तो एक आधा दो खिलाड़ी ऊपर नीचे हो सकते हैं, यानी जो फाइनल प्लेइंग इलेवन है ना वो आपको मिलेगी मैच स्टार्ट होने के दो से तीन घंटे पहले। कहां पे? मेरे Telegram पे। बस प्लेइंग इलेवन नहीं मिलेगी आपको इस मैच की, एक नहीं दो नहीं तीन तीन ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम भी मिलेगी मेरे Telegram पे। तो अगर आपको सभी मैचों की दो तीन ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम चाहिए तो Telegram जरूर ज्वाइन करें, जिसकी लिंक मिलेगी आपको डिस्क्रिप्शन में, जो कमेंट बॉक्स में सबसे पहला कमेंट है वहां पे भी मिल जाएगी। अफशा बिन फंटेसी के नाम पे भाई का Telegram है, ज्वाइन जरूर करें। तो सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे एम सी जी मैदान की। तो यहाँ पे एक सौ सत्तावन, एक सौ सैंतालीस ओ डी आई मुकाबले खेले गए, जिसमें से तिहत्तर में टारगेट डिफेंड, तिहत्तर में टारगेट चेज, एक मैच में टाई रहा। मतलब यहाँ पे पिच बिल्कुल एक जैसा रहता है, बदलता बदलता नहीं है, चाहे टीम पहले बैटिंग करे बाद में बैटिंग करे, एक जैसा ही रहता है। एवरेज स्कोर है दो सौ चौवन, दो सौ चौवन, मतलब ज्यादा रन नहीं बनते, मीडियम स्कोरिंग मैच होता है। तो यहाँ की पिच के हिसाब से बैलेंसिंग तरीके से बल्लेबाजों गेंदबाजों को टीम में जगह देनी होती है, किसको लेना किसको नहीं लेना वो मैं आगे बताऊंगा। इस मैदान का जो हाईएस्ट स्कोर है तीन सौ पचपन रन, जो कि टीम ऑस्ट्रेलिया के नाम पर है। लोएस्ट स्कोर है यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का चौरानवे ऑल आउट, जो कि टीम इंग्लैंड के नाम पर है। अगर हम यहाँ के मैदान पर हाईएस्ट टोटल चेज की बात करें तो तीन सौ चार रन, जिसे इंग्लैंड ने ऑस्ट्रेलिया के सामने दो हज़ार अठारह में किया था। लोएस्ट टोटल डिफेंड की बात करें तो एक सौ पैंसठ, एक सौ पैंसठ रन, जिसे पाकिस्तान ने वेस्ट इंडीज के सामने नाइनटीन नाइंटी सेवन में किया था। स्कोरिंग पैटर्न की बात करें तो दो सौ, दो सौ के नीचे चौवालीस, चौवालीस बार स्कोर बन चुका है। दो सौ से दो सौ उनचास के बीच में पैंसठ टाइम स्कोर बन चुका है। दो सौ पचास से दो सौ निन्यानवे के बीच में चौबीस टाइम स्कोर बन चुका है। तीन सौ या इससे ज्यादा फर्स्ट इनिंग में चौदह बार स्कोर बन चुका है। तो स्कोरिंग पैटर्न देखने के बाद ये लग रहा है कि जो हाई स्कोरिंग होते हैं वो तो कभी कभी होता है, लेकिन लो स्कोरिंग और मीडियम स्कोरिंग यहाँ पे ज्यादा मैचेस होते हैं। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि यहाँ का जो सरफेस है वो ग्रीन ग्रोस है, जिसकी वजह से होता क्या है, शुरू में जो तेज गेंदबाज होते हैं ना उनकी बॉल स्विंग भी करती है, लेकिन यहाँ की जो कंडीशन है वो बाउंसी कंडीशन है, तो एक्स्ट्रा बाउंस भी मिलता है तेज गेंदबाजों को। बाउंड्री लेंथ की बात करें तो चौंसठ मीटर से तिरासी मीटर की, मतलब बाउंड्री भी बड़ी है, तो इतनी आसानी से चौके छक्के नहीं लगते। तो अगर हम यहाँ पे देखें तो तेज गेंदबाजों को हेल्प भी करता है, बाउंड्री बड़ी होने की वजह से स्पिनर्स गेंदबाजों के भी सामने चौके छक्के उतने आसानी के साथ नहीं लगते, तो इसलिए जो मैच होता है वो थोड़ा सा मीडियम स्कोरिंग मैच होता है। जब मीडियम स्कोरिंग मैच होगा तो किसको लेना किसको नहीं लेना, चलो एक एक करके मैं आपको बताता हूं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे ट्रेविस हेड की। आखिरी के दस मैच में चार सौ इक्यासी रन बनाए, दो शतक, दो हाफ सेंचुरी लगाई, साथ में दो विकेट भी निकाला। यानी जो ट्रेविस हेड है ना भैया, काफी गजब इनका बल्ला चल रहा है, रन पे रन मारते जा रहे हैं। हालांकि वेस्टइंडीज के सामने एक मैच खेला था, उसमें एक रन बना के निपट लिए थे, लेकिन तब चौथे पांचवें नंबर पे बल्लेबाजी करते थे, ओपन नहीं किया करते थे। बात करें एम सी जी मैदान पे, चार मैच खेला, दो सौ तेईस रन बनाए, एक शतक भी लगाया है और तीन विकेट भी निकाला। जो तीन विकेट निकाला था एक ही मैच में निकाला था। अगर हम यहाँ पे देखें जो ट्रेविस हेड है, इनकी जो फॉर्म है ना वो काफी ज्यादा जबरदस्त है और मुझे लगता है इस फॉर्म का फायदा उठाएंगे, फिर से सत्तर अस्सी क्या पता शतक लगा दे, मतलब सत्तर अस्सी की पारी तो इनके बल्ले से निकलने वाली है, हो सकता है शतक भी लगा दे, यानी बहुत अच्छा पॉइंट्स देने वाले हैं। कौन? Travis Head. जब ट्रेविस हेड इतना जबरदस्त पॉइंट्स देने वाले हैं तो क्या करना चाहिए, इनको टीम में हमें जगह देनी चाहिए। टीम में जगह देने के साथ साथ ना आप इनको कैप्टन या वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हैं। किसको? ट्रेविस हेड को। वहीं दोस्तों अगर हम यहाँ पे मैथ्यू शॉर्ट्स की बात करें तो इन्होंने अभी तक दो ओ डी आई मुकाबला खेला, सिर्फ ग्यारह बनाए, मतलब ओ डी आई में ज्यादा रन बना के नहीं, मतलब ओ डी आई में जो दो मैच खेला उसमें ज्यादा कुछ नहीं कर पाए। लेकिन जो अभी बिग बैश खेला, ये बिग बैश में भी सभी मैचों में सत्तर अस्सी की पारी खेले थे, तो पचास ओवर का मैच है, मुझे लगता है इसमें तो आराम से सत्तर अस्सी नब्बे सौ मारेंगे, मतलब सौ के आसपास ये भी रन मार सकते हैं। मतलब आज के मैच में जो मैथ्यू शॉर्ट है ना, इनकी भी जो परफॉर्मेंस है वो अच्छी रहने वाली है और आपको ज़्यादा फैंटेसी पॉइंट्स देने वाले हैं, तो मैथ्यू शॉर्ट को भी आप टीम में रख सकते हैं और इनको भी ना कैप्टन या वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं। वही बात करें अगर हम यहाँ पे स्टीवन स्मिथ की, आखिरी के दस मैच में तीन सौ दो रन बनाए, जिस तरह का बल्लेबाज है उस तरह के रन तो नहीं दिख रहे हैं। दस मैच तीन सौ दो रन, मतलब बहुत अच्छे रन नहीं बनाए। हालांकि वेस्टइंडीज के सामने छह मैच खेला, दो सौ सतहत्तर बनाए, तीन हाफ सेंचुरी, मतलब हर दूसरी इनिंग में वेस्टइंडीज के सामने एक पचासा लगा देते हैं स्टीवन स्मिथ। बारह मैच खेला एम सी जी के मैदान पे, तीन सौ चौहत्तर बनाए, जिसे हम ठीक ठाक कह सकते हैं, लेकिन बहुत ज्यादा जबरदस्त है इस मैदान पे परफॉर्मेंस, ऐसा भी नहीं करेंगे। और मुझे लगता है जो स्टीवन स्मिथ है ना, हर दूसरी इनिंग में वेस्ट इंडीज के सामने पचासा लगाते हैं, तो मुझे लगता है आज नहीं लगाएंगे, अगले मैच में लगा सकते हैं। तो मुझे लगता है आज पांच दस पंद्रह बना के जल्दी निपट जाएंगे। कौन? ये भाई साहब स्टीवन स्मिथ। तो I think Steven Smith को हमें आज के मैच में अपनी टीम में जगह नहीं देनी चाहिए, क्योंकि ज्यादा अच्छा पॉइंट्स नहीं देंगे। तो इन भाई साहब को करो बाहर कर दिया। अभी बात कर लेते हैं मानस लबुशेन की। तो आखिरी के दस मैच में तीन सौ सात रन बनाए मानस लबुशेन ने। ज्यादातर ये मतलब कभी चौथे कभी पांचवें नंबर पे, कभी तो बल्लेबाजी भी नहीं कराते थे जब विकेट नहीं गिरते थे, फिर भी इनकी परफॉर्मेंस हमेशा अच्छी रहती है। एम सी जी के मैदान पे एक मैच खेला, अट्ठारह बनाए, तो मतलब आउट हो गया था जल्दी। लेकिन मुझे लगता है मानस लबुशेन ना आज के मैच में आपको बढ़िया परफॉर्मेंस करते हुए दिखेंगे। बढ़िया परफॉर्मेंस करने का मतलब है कि पचास साठ सत्तर की पारी खेल सकते हैं, मतलब पचास से अस्सी के बीच में रन बना सकते हैं, तो आपको काफी बढ़िया पॉइंट्स दे सकते हैं। कौन? मानस लबुशेन। तो इनको भी ना हमें आज के मैच में अपनी टीम में जगह देना चाहिए। उधर अगर आपने जैसे ट्रेविस हेड या मैथ्यू शॉर्ट, उसमें से किसी को कैप्टन एंड वाइस कैप्टन नहीं किया तो इनको भी ट्राई कर सकते हैं। किसको? मानस लबुशेन का। अब बोलोगे भैया सबको कैप्टन एंड वाइस कैप्टन करना, देखो उधर दो में से एक कर लो, इधर मानस लबुशेन को भी कर सकते हो, क्योंकि मुझे लगता है ये भी आज के मैच में आपको बढ़िया पॉइंट्स देंगे। बाकी जोश इंग्लिश की बात करें तो इन्होंने आखिरी के दस मैच में एक सौ पैंसठ, एक सौ पैंसठ रन बनाए, मतलब बहुत अच्छी परफॉर्मेंस नहीं है ओ डी आई में जोश इंग्लिश की। और मुझे लगता है जोश इंग्लिश आज भी ना ज्यादा कुछ ना कर पाएंगे, दस बारह पंद्रह या बीस पच्चीस, इससे ज्यादा ना बना पाएंगे। तो जोश इंग्लिश अच्छा पॉइंट्स नहीं देंगे, तो इनको भी हमें अपनी टीम में जगह नहीं देनी चाहिए। बात करें अगर हम यहाँ पे जैक फ्रेसर मैकगर की, तो भैया ये डेब्यू करेंगे और मुझे लगता है जैक फ्रेसर मैकगर अपने डेब्यू मैच में ही ना बहुत लंबी पारी नहीं, लेकिन चालीस पचास साठ की, मतलब चालीस से पचास साठ की ताबड़तोड़ पारी खेल के ठीक ठाक पॉइंट्स आपको देने वाले। कौन? जैक फ्रेसर मैकगर। तो इसलिए मुझे लगता है जैक फ्रेसर मैकगर को भी ना हमें आज के मैच में अपनी टीम में जगह देनी चाहिए। बात करें एरोन हार्डी की, तो इन्होंने एक ओ डी आई मुकाबला खेला था, उसमें तीन रन बनाए थे, दो विकेट निकाला था, मतलब बल्लेबाजी तो नहीं, चलो उसको हटा दो, गेंदबाजी बढ़िया करी थी। लेकिन मुझे लगता है एरोन हार्डी आज के मैच में ना तो ना बल्लेबाजी अच्छी कर पाएंगे ना गेंदबाजी अच्छी कर पाएंगे। हो सकता है एक आधा विकेट मिले गेंदबाजी करते हुए, बल्लेबाजी में कुछ भी ना कर पाए, तो ज्यादा अच्छा पॉइंट्स एरोन हार्डी आपको नहीं देने वाले। तो एरोन हार्डी को हमें आज के मैच में टीम में जगह नहीं देनी चाहिए। सीन एबॉट की बात करें तो आखिरी के दस मैच में एक सौ छियालीस रन बनाए, बारह विकेट निकाला, दस मैच एक सौ छियालीस रन बारह विकेट, मतलब इनकी भी जो परफॉर्मेंस है कुछ खास नहीं है। तो और एम सी जी के मैदान पे एक मैच खेला था, उसमें बल्लेबाजी तो आई नहीं थी, लेकिन दो विकेट निकाला था, तो गेंदबाजी ठीक करी है एम सी जी के मैदान पे। लेकिन मुझे लगता है आज ना उतनी अच्छी भी ना कर पाएंगे, एक आधा विकेट मिलेगा और बल्लेबाजी का आ, हो सकता है आज भी नंबर संबर ना आए। तो जो सीन एबॉट है ना, ये भी आपको ज्यादा अच्छा अच्छा पॉइंट्स ना देंगे, तो जब अच्छा पॉइंट्स ना देंगे तो बेचारे को क्यों रखना, बाहर करो, नहीं रखते इनको अपनी टीम में। एडम जंपा की बात करें तो आखिरी के दस मैच में तेईस तेईस विकेट, मतलब कमाल की गेंदबाजी करते हैं जंपा। दस मैच तेईस विकेट भैया बहुत अच्छा है। सात मैच खेला बारह विकेट चटकाए वेस्ट इंडीज के सामने, तो वेस्ट इंडीज के भी सामने आंकड़े अच्छे हैं। तीन मैच खेला एम सी जी के मैदान पे, चार विकेट निकाले, तो एम सी जी के मैदान पे उतना ज्यादा विकेट इनको नहीं मिलता, किसको, एडम जंपा को। लेकिन भैया जिस तरह की फॉर्म में है ना, मुझे लगता है दो तीन विकेट तो जंपा आज निकाल ही लेंगे। जब दो तीन विकेट निकालेंगे आपको बढ़िया पॉइंट्स देंगे, जब बढ़िया पॉइंट्स देंगे तो इनको टीम में जगह देनी चाहिए। वहीं बात करें अगर हम यहाँ पे जेवियर बार्टलेट की, तो भैया इनका भी डेब्यू होगा जेवियर बार्टलेट की। जब डेब्यू होगा मतलब डेब्यू मैच में ही ना दो तीन विकेट ये भी निकाल सकते हैं और दो तीन विकेट निकाल के आपको बढ़िया पॉइंट्स देंगे। तो जेवियर बार्टलेट को भी अपनी टीम में आपको जगह देनी है। बात करें लेंस मॉरिस की, तो इनका भी ओ डी आई में डेब्यू होगा और मतलब ये भी मतलब जंपा, जेवियर बार्टलेट और लेंस मॉरिस, ये तीनों बढ़िया गेंदबाजी करेंगे, तीनों मतलब दो दो तीन तीन विकेट करके चटकाएंगे। तो इन तीनों को आपको अपनी टीम में रखना है क्योंकि ये तीनों गेंदबाज आज आपको बढ़िया पॉइंट्स देने वाले हैं। एलिक एथांजे की बात करें तो इन्होंने अभी तक सात ओ डी आई मुकाबला खेला, दो सौ चालीस रन बनाए, दो हाफ सेंचुरी के साथ। तो मतलब कहीं ना कहीं टैलेंट है, किसी मैच में लंबी पारी खेलते हैं लेकिन ज्यादातर फ्लॉप हो जाते हैं, लेकिन मुझे लगता है बहुत लंबी तो नहीं लेकिन बना सकते हैं। कितने, मतलब साठ पैंसठ रन, मतलब चालीस पचास साठ पैंसठ, मतलब चालीस से सत्तर के बीच में स्कोर कर सकते हैं, पचास से सत्तर मान लो इसके बीच में स्कोर कर सकते हैं। कौन, एलिक एथांजे। तो ये आपको ठीक ठाक पॉइंट्स देंगे। तो I think Alick Athanaze को हमें अपनी टीम में आज के मैच में जगह दे देनी चाहिए। केसी कर्टी की बात करें तो आखिरी के दस मैच में दो सौ छियासी रन बनाए, मतलब बहुत अच्छी इनकी परफॉर्मेंस नहीं है। और मुझे लगता है आज की भी मैच में ना जो केसी कर्टी होंगे ये कट लेंगे जल्दी से, मतलब पाँच दस पंद्रह या बीस पच्चीस रन बना के बहुत अच्छा पॉइंट्स ना देंगे। कौन, केसी कर्टी। तो केसी कर्टी को हमें अपनी टीम में जगह नहीं देनी चाहिए। बात करें से होप की, तो आखिरी के दस मैच में चार सौ उनचास रन बनाए, दो शतक, दो हाफ सेंचुरी। मतलब जो से होप है ना, पूरी वेस्ट इंडीज की जो टीम है इन्हीं से होप करती है क्योंकि इन्हीं की बल्लेबाजी बढ़िया चलती है। ऑस्ट्रेलिया के सामने तीन ओ डी आई मुकाबला खेला, एक सौ बीस एक सौ बीस रन बनाए हैं, तो कहीं ना कहीं बहुत अच्छी नहीं लेकिन फिर भी ठीक ठाक परफॉर्मेंस है। ऑस्ट्रेलिया के सामने एक हाफ सेंचुरी भी लगाई थी और मुझे लगता है जो ये होंगे से होप, इनसे हम भी ना उम्मीद कर सकते हैं। उम्मीद ऐसे कि मुझे लगता है आज के मैच में ना शतक के आसपास अस्सी नब्बे क्या पता शतक लगा दें, साथ में विकेट कीपिंग करेंगे तो वहां से बढ़िया पॉइंट्स देंगे। तो से होप आज के मैच में रन बनाएंगे ज्यादा, जब ज्यादा रन बनाएंगे तो ज्यादा फंटेसी पॉइंट्स देंगे। तो से होप को अपनी टीम में जगह दें, जगह देने के साथ साथ इनको कैप्टन या वाइस कैप्टन भी करें आज के इस मैच में। केविन हॉक की बात करें तो तीन मैच जो इन्होंने खेला है ओ डी आई के, सिर्फ छब्बीस से छब्बीस रन बना पाए, मतलब तीनों मैच में फ्लॉप हो गए। और मुझे लगता है केविन हॉक आज की भी मैच में ना फ्लॉप ही हो जाएंगे, नहीं चल पाएंगे, पांच दस पंद्रह बना के निपट जाएंगे, तो अच्छा पॉइंट्स ना देंगे। तो केविन हॉक को हमें अपनी टीम में जगह नहीं देनी चाहिए। कॉन ऑटली की बात करें तो आखिरी के दस मैच में पच्चीस पच्चीस रन बनाए, दस मैच पच्चीस रन बहुत अच्छा है ना जी, ये सॉरी दो मैच पच्चीस, दो ओ डी आई मुकाबला खेला, पच्चीस बनाए कॉन ऑटली ने, तो इनकी भी जो परफॉर्मेंस है वो उतनी ज्यादा अच्छी नहीं है। और मुझे लगता है कि ओटली आज के मैच में ना ठीक ठाक परफॉर्मेंस कर सकते हैं। ठीक ठाक परफॉर्मेंस करने का मतलब चालीस पैंतालीस पचास चालीस से साठ के बीच में रन बना सकते हैं, तो ठीक ठाक ये पॉइंट्स हमें दे सकते हैं। कौन कौन ओटली।
तो I think इनको भी हमें टीम में जगह दे देनी चाहिए। बाकी रोस्टन चेस की बात करें तो आखिरी के दस मैच में एक सौ इकतीस रन बनाए, सात विकेट निकाला, यानी रोस्टन चेस की भी जो फॉर्म है बहुत ज्यादा अच्छी नहीं है, ना तो बल्ले से ना तो गेंद से, और आज भी स्ट्रगल करेंगे, गेंदबाजी करने आएंगे, हो सकता है एक आधा विकेट मिल जाए, ज्यादा ना मिले, बल्लेबाजी में तो हो सकता है दो चार पांच रन बस बहुत, तो अच्छा पॉइंट रोस्टन चेस ना देंगे, तो रोस्टन चेस को भी हमें आज के मैच में अपनी टीम में जगह नहीं देनी चाहिए, इनको भी कर दो बाहर। जस्टिन ग्रीव की बात करें तो इन्होंने तीन ओ डी आई मुकाबला खेला, उनतीस उनतीस रन बनाए, विकेट का खाता ना खुला, तो जस्टिन ग्रीव्स की भी जो परफॉर्मेंस है कुछ खास नहीं है, और मुझे लगता है ये भी ना आज के मैच में कुछ खास नहीं, निराश करेंगे, दो चार दस रन की पारी, गेंदबाजी में कुछ भी ना कर पाएंगे, तो जस्टिन ग्रीव्स को भी हमें अपनी टीम में जगह नहीं देनी चाहिए। मैथ्यू फोर्ड की बात करें तो एक मैच खेला, तेरह रन बनाए, तीन विकेट निकाला, डेब्यू इनका शानदार था, और मुझे लगता है आज की भी मैच में फॉर्म इनकी अच्छी है, क्योंकि अभी बांग्लादेश प्रीमियर लीग खेले वहां पे बढ़िया गेंदबाजी कर रहे हैं, तो मुझे लगता है दो तीन विकेट मैथ्यू फोर्ड आज के मैच में फिर से चटका सकते हैं। हो सकता है बल्लेबाजी भी आ जाए तो दो चार पांच दस रन बना सकते हैं, लेकिन बल्लेबाजी हटा दो, लेकिन गेंदबाजी ठीक ठाक करेंगे, तो इनको हमें अपनी टीम में जगह देनी चाहिए। किसको? मैथ्यू फोर्ड को। बात करें रोमारियो शेफर्ड की, तो आखिरी के दस मैच में एक सौ सैंतालीस रन बनाए, बारह विकेट निकाला। अगर देखें तो गेंदबाजी बहुत अच्छी नहीं करी, लेकिन साथ में बीस पच्चीस रन बना देते हैं ना, तो कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं कि ऑलराउंडर परफॉर्मेंस रोमारियो शेफर्ड की रहती है। तो मुझे लगता है आज के मैच में बीस पच्चीस तीस की पारी, एक आता दो विकेट, मतलब तीस पैंतीस रन भी बना दिया, एक दो विकेट लिया, तो रोमारियो शेफर्ड ने ठीक ठाक पॉइंट्स दे दिया ना। जब ठीक ठाक पॉइंट्स दे दिया तो इनको भी हम अपनी टीम में जगह दे सकते हैं। बाकी अगर हम यहाँ पे बात करें अल्जारी जोसेफ की, तो आखिरी के दस मैच में सत्रह विकेट चटकाए भाई साहब ने, मतलब गेंदबाजी खतरनाक कर रहे हैं। कौन? अल्जारी जोसेफ। तीन मैच खेले ऑस्ट्रेलिया के सामने, छह विकेट चटकाए, तो ऑस्ट्रेलिया के सामने इनका रिकॉर्ड भी अच्छा है। किसका? अल्जारी जोसेफ का। और मुझे लगता है आज के मैच में ना दो तीन विकेट तो ये फिर से निकालेंगे। कौन? अल्जारी जोसेफ। मतलब बढ़िया गेंदबाजी करेंगे, बढ़िया पॉइंट्स देंगे, तो अल्जारी जोसेफ को भी हमें अपनी टीम में जगह देना चाहिए। गुडाकेश मोटी की बात करें तो आखिरी के दस मैच में अट्ठारह विकेट चटकाए इन्होंने, लेकिन मुझे लगता है गुडाकेश मोटी भले ही करंट परफॉर्मेंस अच्छी है, आज के मैच में एक आधा विकेट मिलेगा, ज्यादा विकेट ना मिलेगा। किसको? गुडाकेश मोटी को। तो I think मोती को ना बाहर कर दो, आज इनको हीरा मत बनने दो, इनको टीम में जगह नहीं देते। तो भैया हमने यहाँ पे ना सभी प्लेयर्स के बारे में जान लिया, किनकी परफॉर्मेंस अच्छी हो सकती है और कौन हो सकते हैं फ्लॉप। उम्मीद है इस वीडियो से हेल्प क्या हेल्प तो मिलेगी ना आपको जबरदस्त टीम बनाने में। बाकी मेरी टीम का इंतजार खत्म हुआ, ये रही टीम, ये जो मैंने टीम बनाई है ना बहुत ही एनालिसिस के साथ बनाई है। अगर आप इसके साथ जाओगे तो आपके विन करने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हाई रहने वाले हैं। बाकी मैंने बोला था ना कि मैं आपको एक ऐसी टिप्स दूंगा जिससे हम या आप, हम में से कोई एक ग्रैंड लीग जीतेगा। तो टिप्स ये है कि सभी लोग इस टीम के साथ जाएं जरूर, लेकिन एक दो प्लेयर ना ऊपर नीचे कर ले, बिल्कुल सेम टीम के साथ मत जाना। जो मैंने प्लेयर की परफॉर्मेंस बताई, इसलिए तो इतनी देर से चिल्ला रहा हूं कि कौन ज़्यादा पॉइंट्स देगा कौन कम पॉइंट्स देगा, तो उस बिहाफ पे एक दो खिलाड़ी ऊपर नीचे कर लो, फिर देखना हम में से आप में से कोई एक ही ग्रैंड लीग जीतेगा, बाहर का बंदा नहीं जीतेगा। ये मेरा प्रॉमिस है आपसे। बाकी अगर आपको इस मैच की दो तीन टीम चाहिए ड्रीम इलेवन की विनिंग, तो अभी डिस्क्रिप्शन में जाऊं, वहां पे लिंक मिलेगी, या कमेंट बॉक्स में सबसे पहला कमेंट है वहां पे भी लिंक मिल जाएगी। अफसा बिन फंटेसी के नाम से भाई का Telegram है, सभी मैचों की दो तीन ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम चाहिए तो Telegram जरूर ज्वाइन करें। बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में अगले मैच की pitch report, match review and fantasy pick के साथ। तब तक के लिए गॉड ब्लेस you.